अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? Cafe Erum में आप सब लोगों को वेलकम करती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, अगेन वो यम्मीएस्ट एंड हेल्दीएस्ट रेसिपी है, जिसको बच्चे बड़े सब लोग मिलकर एंजॉय कर सकते हैं। मैं बनाने जा रही हूँ सूजी बनाना और डेट्स का केक। इसके अंदर ऐड होगी सूजी, जो कि सब जानते हैं हार्ट हेल्दी इंग्रेडिएंट है। डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए सूजी बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले करती है, क्योंकि इसके अंदर प्रीबायोटिक होता है जो गुड बैक्टीरिया की डेवलपमेंट में बहुत रोल प्ले करता है, स्पेशली ग्रोइंग किड्स के लिए बहुत अच्छी है। बनाना जो कि फुल फाइबर फूड है, इसके अंदर पोटेशियम है, विटामिन सी है। Dates no doubt brain development में एक रोल प्ले करती है, इन्फेक्शन से बचाती है और हाईली न्यूट्रिशियस फूड है। जैसे कि डेट्स खजूरों के बारे में कहा जाता है कि अगर आप अपना डिनर स्किप करते हैं तो आप दो या तीन खजूरें लेते हैं तो वो आपका डिनर का एक मुकम्मल ऑल्टरनेटिव है जो आपको न्यूट्रिशियस वैल्यू आपकी पूरी कर देता है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। रेसिपी चार्ट मैं आप लोगों को शो करने लगी हूँ, आप लोग नोट कर लें कौन से इंग्रेडिएंट्स कितनी क्वांटिटी में जाएंगे और उनके बेनिफिट्स क्या हैं। इसमें हम यूज़ करें बनानास थ्री, सूजी वन कप, डेट्स खजूर three, milk half cup, brown sugar half cup. इसके बजाय आप लोग वाइट शुगर भी यूज़ करते हैं, लेकिन ब्राउन शुगर रिकमेंडेड होती है। Nuts powder two tablespoon. Nuts powder की रेसिपी मैं ऑलरेडी आप लोगों से शेयर कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। Cooking oil half cup, cardamom छोटी इलायची three, egg one, baking powder one teaspoon.
अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस पर प्री हीट होने के लिए रख दिया है और अब मैं फाइव इंचेस का एक पैन लूँगी जिसमें मैं अपना बैटर डालूँगी। उससे पहले मैं बैटर इसके अंदर डालने से पहले इसको अच्छी तरीके से ग्रीस करके ओवन में प्री हीट होने के लिए रख दूँगी। ग्रीस करने का ये फ़ायदा होता है कि केक का जो बैटर है वो इसके साथ स्टिक नहीं करता और एक अच्छा रिफाइंड क्वालिटी का केक हम लोगों को मिल जाता है। अच्छे तरीके से इसके सारे कॉर्नर और मिड जो है वो मैं ग्रीसिंग करके इसको ओवन में टू और थ्री मिनट्स के लिए प्री हीट कर लेती हूँ। उसके बाद मैं फोर इंग्रेडिएंट्स जो हैं बनाना, ब्राउन शुगर, डेट्स और छोटी इलायची, इन चारों चीज़ों को फ़ाइन प्यूरी में कन्वर्ट कर लेती हूँ और इस प्यूरी में ब्लेंडर में डाल के कन्वर्ट करने के बाद मैं इसको एक बाउल में डाल के बाकी चीज़ें मिक्स करके रेसिपी फर्दर लेके चलूँगी। अब आप एक बीटर ले लें, हैंड बीटर अगर आपके पास नहीं है तो आप फोक भी यूज़ कर सकते हैं। और अब आप one by one by one तमाम इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड करेंगे, उसके बाद फिर आप इसको एक क्विक मिक्स देते जाएंगे। सबसे पहले मैं प्यूरी डाल रही हूँ जो कि मैंने अभी फोर इंग्रेडिएंट्स की डाली थी। इसको अच्छे तरीके से सारी को इस बाउल में कन्वर्ट करूँगी और जैसे मैं इंग्रेडिएंट्स डालती जाऊँगी मैं इसको फोक या हैंड बीटर की हेल्प से बीट करूँगी। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ सूजी। इसको भी डालने के बाद मैं इसको मिक्स करूँगी ताकि टेक्सचर हम लोगों को ज़बरदस्त किस्म का मिल जाए। इस तरह से आप देख सकते हैं, फोक भी यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑलिव ऑयल। आप कुकिंग ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ ऑलिव ऑयल यूज़ करना अपनी कुकिंग में। इसको मिक्स किया, उसके बाद मैं इसके अंदर एक एग डाल रही हूँ। इसको भी अच्छे तरीके से इसके अंदर मैं मिक्स कर कर रही हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं अच्छे तरीके से।
इसको इसके अंदर मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर डालूँगी बेकिंग पाउडर, मिल्क, दूध और नट्स पाउडर, जो कि ऑलरेडी एक बड़ी हेल्दी रेसिपी है। इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। ये डाल के इसको अच्छी तरीके से आपने मिक्स करना है। उसके बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कि हमारे पास टेक्सचर ना तो बहुत वाटरी है और ना ही बहुत थिक है। इस तरह का टेक्सचर आपके पास आ जाएगा तो हम इसको अपने प्री हीट ओवन पैन में डालकर ओवन में बेक होने के लिए रख देंगे। थर्टी मिनट्स के बाद हम लोगों ने इसको निकाल के फोक की या नाइफ़ की या टूथपिक की हेल्प से चेक करना है। अगर टूथपिक पे बैटर लगता है, इसका मतलब है कि आपका अभी केक कच्चा है, आप उसको दोबारा फाइव टू टेन मिनट्स के लिए बेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर टूथपिक पे कुछ नहीं लग के आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका केक कुक हो चुका है। अब हम रखते हैं इसको थर्टी से थर्टी फाइव मिनट्स के लिए वन एटी डिग्री सेंटीग्रेड पर ओवन में। अब देखें, हमने इसको थर्टी फाइव मिनट्स के बाद निकाल के चेक किया तो बैटर नहीं लग रहा है, इसका मतलब ये है कि ये अच्छी तरह कुक हो चुका है। केक इज़ रेडी। ज़बरदस्त किस्म की एक टेक्सचर वाला केक आप लोगों को मिल चुका है। आप लोग इसको मज़ीद अट्रैक्टिव बनाने के लिए इसके ऊपर हनी की टॉपिंग कर सकते हैं और टॉपिंग करने के बाद इसके ऊपर आप स्प्रिंकल्स डाल सकते हैं, चॉकलेट बीन्स डाल सकते हैं बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए। That's all for today for my recipe. अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो लाइक एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली हर रेसिपी आप लोगों को मिल सके। Thank you for watching.